फ्रेंड्स, और बात करेंगे रियल मैड्रिड और चेल्सी के बीच में जो चैंपियंस लीग का मैच है। देखिए, ये चैंपियंस लीग का सेकंड लेग मैच है क्वार्टर फाइनल का, और पहले लेग में रियल मैड्रिड ने चेल्सी को तीन एक से हराया था। ये मैच हमने सबने देखा, इसमें करीम बेंजेमा ने हैट्रिक लगाई थी और ये मैच में और वर्स्ट भी हो सकता था, लेकिन चेल्सी ने बाद में टू वन कर दिया था टू ज़ीरो से, और थोड़ा सा एक ग्लिमर ऑफ होप मिली है। लेकिन जिस तरीके से चेल्सी मिड वीक में खेले थे और उन्होंने साउथहैम्पटन को सिक्स ज़ीरो हराया था, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस वापस आया होगा चेल्सी का, और इस बार बहुत धमाकेदार गेम होगा। हालांकि बर्नाबाउ में जाकर आ, गेम को पलटना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन चेल्सी के पास अटैकिंग प्राउस है, मिडफील्ड बहुत अच्छी है, तो मैच बहुत ही रोमांचक होगा। चलिए अगर हम टीम्स की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया कि बेंजेमा ने इतना अच्छा खेला, उनके साथ साथ अगर हम बात करें तो विनीशियस जूनियर का भी बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन था इस गेम में, क्योंकि उन्होंने भी काफ़ी असिस्ट किए, काफ़ी पूरा गेम में थे, और जैसा हमने बताया, जैसे शुरुआत की थी, ऐसा लग रहा था वो तीन से चार गोल और भी कर सकते थे, लेकिन थ्री वन फाइनल स्कोर रहा। और यहाँ पर चेल्सी पूरा पूरा कोशिश करेगी, अटैकिंग फुटबॉल खेलेगी, लेकिन उसमें उनको और प्रॉब्लम होने वाली है क्योंकि रियल मैड्रिड को बहुत गैप्स मिलेंगे, और हमें लगता है कि रियल मैड्रिड इसमें दो से तीन गोल खुद भी कर सकती है। हालांकि इस गेम में दोनों टीम्स के स्कोर करने के पूरे पूरा पूरी पूरी उम्मीद है, और देखना होगा कि Mason Mount, Timo Werner, Marcos Alonso और थोड़ा बहुत आउट ऑफ फॉर्म जो लुकाकू हैं वो क्या करते हैं इस मैच में। चलिए टीम की बात करते हैं, फॉर्म की बात करते हैं। रियल मैड्रिड का ओवरऑल हर जगह फॉर्म बहुत धमाकेदार चल रही है। चैम्पियन चैम्पियंस लीग में तो बहुत इनका स्ट्रॉन्ग पोजीशन है कि सेमीफाइनल में ये आ जाएंगे, और वहाँ ये लग रहा है कि आसानी से ला लीगा भी जीत जाएंगे। वहीं पर चेल्सी का थर्ड पोजीशन ऐसा लग रहा है कि वो लगभग कंफर्म्ड है, आ, क्योंकि लिवरपूल और मैन सिटी में से कोई ना कोई टीम नंबर वन रहेगी, और थर्ड पोजीशन से ज़्यादा नीचे चेल्सी का गिरना भी मुश्किल है। प्लेयर्स की बात करें, अवेलेबिलिटी की बात करें तो देखिए सारे प्लेयर्स मोस्टली अवेलेबल हैं यहाँ पर जो इनके मेन टीम्स में खेलते हैं, लेकिन चेल्सी के ही फॉर्मर मैन एडन हजार्ड अभी भी इंजर्ड हैं इसको के साथ साथ आ, लेकिन आ, अगर बैकअप की ज़रूरत पड़े तो लूका जोविच की अब इंजरी ठीक हो गई है तो वो खेल सकते हैं। वहीं पर ये मैच में देखिए आगे जो खेलेंगे चेल्सी के लिए वो हमें लगता है कि काय हैवर्ट्स, मेसन माउंट और हैकिम ज़िएच ज़रूर आगे खेलेंगे। यही तीन हमें प्रोबेबल प्लेयर्स लगते हैं, लुकाकू शायद बाद में। तो काय हैवर्ट्स की फॉर्म बहुत अच्छी है और अगर आप इनके ओवरऑल कंसिस्टेंसी देखें तो काफ़ी अच्छी है। लास्ट मैच में भी इन्होंने ही गोल स्कोर किया था और ये बहुत ही बढ़िया फॉर्म में रहे हैं चेल्सी के लिए जब से ये आए हैं। और आगे देखिए और फॉरवर्ड के लिए आप बेंजेमा और विनीशियस जूनियर को ज़रूर लीजिए, because बेंजेमा ने तो हैट्रिक के साथ साथ चांसेस भी बहुत क्रिएट किए थे और विनीशियस जूनियर और इस समय जो वर्ल्ड के बेस्ट यंगस्टर कहे जाते हैं, उनके पास भी बहुत मौके आएंगे, तो इन दोनों के पास गोल स्कोरिंग अपॉर्चुनिटीज़ भी काफ़ी आएंगी। मिडफील्ड में टोनी क्रूज हम लेंगे क्योंकि टोनी क्रूज पूरा गेम डिक्टेट करते हैं रियल मैड्रिड के लिए, एंड टू एंड प्ले में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। वहीं पर लूका मॉड्रिच बैलन डोर जीतने वाले प्लेयर रहे हैं। लूका मॉड्रिच भी टोनी क्रूज के साथ साथ मिडफील्ड की पूरी स्ट्रिंग संभालते हैं रियल मैड्रिड के लिए। वहीं पर मेसन माउंट का काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन रहेगा। देखिए यहाँ जॉर्जिनियो को बहुत लोगों ने लिया हुआ है, लेकिन हमने अभी जॉर्जिनियो को नहीं लिया क्योंकि हमें लगता है कि यहाँ पर इतनी पेनल्टीज़ वगैरह नहीं बनेगी क्योंकि जॉर्जिनियो पेनल्टी टेकर हैं, लेकिन रियल मैड्रिड के अटैक में मुझे लगता है कि मेसन माउंट का कंट्रीब्यूशन बेटर रहेगा एज कम्पेयर टू जॉर्जिनियो। आप हेकिम ज़िएच को ज़रूर ले सकते हैं क्योंकि आगे जब भी एक क्रिएटिव प्लेयर की बात करें तो वो हेकिम ज़िएच है, लेकिन अभी हमने नहीं लिया। उनकी जगह हमने अभी कैसेमीरो को लिया रियल मैड्रिड के लिए। कैसेमीरो इस वजह से लिया क्योंकि टैकल्स और इंटरसेप्शन में ये नंबर वन प्लेयर है रियल मैड्रिड के और one of the best holding midfielder है वर्ल्ड के। यहाँ पर जो चेल्सी का पूरा अटैक आएगा तो कैसेमीरो के पास बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी कि वो टैकल इंटरसेप्शंस करें, गेम को रोकें, तो इस वजह से हमने कैसेमीरो को भी टीम में लिया है। यहाँ पर एक और मेंशन करूंगा मैं प्लेयर, वो है एनगोलो कॉन्टे। आप अगर कैसेमीरो को लेना चाहते हो तो आप कॉन्टे ले सकते हैं। उससे आपको ये बेनिफिट होगा कि मे बी आपके पास थोड़ा सा और क्रेडिट बच सकता है किसी और प्लेयर को अगर आप लेने का मन हो तो, लेकिन अभी हम यहाँ पर कैसेमीरो को ही लेंगे। इसमें जैसे मैंने आपको बताया कि दोनों ही टीम्स गोल स्कोर करने के लिए लगभग इनका तय रहेगा, तो हमने यहाँ पर जो तीन अटैकिंग डिफेंडर्स है वो लिए हैं। डेविड एलेबा जो पूरा लेफ्ट लेफ्ट बैक से खेलते हैं रियल मैड्रिड के लिए, अटैक्स में काफ़ी जुड़ते हैं, वो ज़रूर टीम में होने चाहिए। वहीं रीस जेम्स चेल्सी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे क्योंकि वो एक तरह से मिडफील्ड में खेलेंगे, और वहीं पर डैनी कार्वाजाल भी रियल मैड्रिड के लिए उनके राइट बैक होंगे। कीपर हमने यहाँ पर मेंडी को लिया है क्योंकि हमें लगता है कि रियल मैड्रिड का होम गेम है और क्योंकि चेल्सी कितना ओपन अप होगा उस समय, तो मेंडी के पास सेव करने के ज़्यादा मौके मिलेंगे और हमें लगता है कि रियल मैड्रिड इस गेम में थ्री टू या टू वन फिर जीत जाएगा। हालांकि ये बहुत ही सरप्राइजिंग होगा अगर चेल्सी यहाँ पर पूरा ही एग्रीगेट स्कोर पलट दे, तो हमें लगता है कि यहाँ रियल मैड्रिड की कंफर्टेबल विक्ट्री होनी चाहिए। कैप्टन हमने यहाँ पर बेंजेमा को रखा है, वाइस कैप्टन हमने विनीशियस जूनियर को रखा है। इसमें जो भी चेंजेस होंगे वो आपको हम लाइनअप अनाउंस होने के बाद चेंजेस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बाकी भी ड्रीम इलेवन टीम्स के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ खेलिए।